तो फ्रेंड्स, गर्मियों का मौसम है, इसलिए आज हम गन्ने का रस बनाएंगे और वो भी बिना गन्ने के। Hello friends, welcome to Veg-Kitchen Point. तो आज हम बनाने जा रहे हैं घर पे बिना गन्ने के गन्ने का रस। यहाँ पे खूब ढेर सारे हम पुदीना के पत्ते ले लेंगे और यहाँ पे हमने रखे हुए हैं क्रश्ड गुड़। आप चाहें तो इसे क्रश कर सकते हैं या पानी में भिगा के भी रख सकते हैं, जिससे ये आसानी से गल जाएंगे। और फिर हम इसमें ऐड कर देंगे आइस खूब ढेर सारी और थोड़ा और ठंडा पानी, और इसको खूब अच्छे से हम ब्लेंड कर लेंगे। साथ ही नमक डालेंगे। तो फ्रेंड, घर पे आप ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करिएगा, क्योंकि बाहर इतना हाइजीनिक तो मिलता नहीं है। और यहाँ पे जो अगर आप पिघला हुआ आप गुड़ का जूस बनाएंगे तो और आसानी से बहुत ही अच्छा जल्दी बन जाएगा। और यहाँ बनने के बाद से हम इसमें नींबू ऐड कर लेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। आप चाहें तो इसमें जीरा पाउडर ऐड कर सकते हैं, बहुत ही स्वादिष्ट बन जाता है जूस, बहुत हेल्दी लगता है। खूब ढेर सारी आइस के साथ आप इसे बच्चों को भी दे सकते हैं, घर में भी आप बना के रख सकते हैं। ऊपर से हम पुदीने के पत्ते से गार्निश कर देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मैं खट्टी मीठी नमकीन हर तरह की रेसिपीज़ लेके आती रहती हूँ। तो फिर मिलते हैं ऐसे किसी नए वीडियो के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए थैंक यू.